हेलो दोस्तों, मेरा नाम विजय। दोस्तों आज ना मेरे पास में redmi का एकदम लेटेस्ट तड़कता भड़कता redmi 14C smartphone है, जो कि भाई रिप्लेस करता है लास्ट ईयर के one of the most popular entry level smartphone को, which was the Redmi 13C। वो वाला मीडियाटेक के Helio G85 processor के साथ में आया करता था। ये वाला भाई मीडियाटेक के नए Helio G81 Ultra processor के साथ में आ रहा है, जो कि एक स्लाइटली ओवरक्लॉक्ड वर्जन है कंपेयर टू द G85। और भी बहुत सारी नई चीजें redmi 14C अपने साथ में लेके आता है, including a bigger display, newer design जो कि भाई इस इको लेदर फिनिश के साथ में भी आती है, एंड ये नया ब्लू कलर जो कि मुझे काफी ज्यादा अच्छा लगा। बहुत सारी चीजें हैं मेरे पास इस स्मार्टफोन के बारे में बात करने के लिए, जिसके लिए दोस्तों वीडियो में एकदम एंड तक बने रहिएगा। And having said that, let's get started. देखो भाई, ये है बॉक्स Redmi 14C का। अब मैंने इस वाले फोन को Dubai से परचेस करा है एंड Dubai का जो भी ऑफिशियल वर्जन रहता है ना, उसमें आपको ये TDRA mark देखने के लिए मिल जाएगा। मैंने इसको Dubai से परचेस करा है भाई as I said from noon dot com for 350 dirham effectively, because भाई हमने अपना कोड अप्लाई करा था which is TP10। Noon dot com पे अगर आप ये वाला कोड लगाते हो तो आपको 10 दिरहम का डिस्काउंट मिल जाएगा over the official price. Unboxing करते हैं तो सबसे पहले बॉक्स के अंदर भाई हमें अपना ये फोल्डर मिलता है जिसमें एक सिम इजेक्टर टूल है एंड अंदर एक केस भी मिल जाता है। इंटरेस्टिंगली, मतलब इतना सस्ता फोन है और ये लोग भाई केस भी इंक्लूड करके दे रहे हैं यहाँ पर। और बहुत ही एक मजे की बात, ये वाला फोन भाई 18 वॉट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है, लेकिन बॉक्स के अंदर हमें एक 33 वॉट का फास्ट चार्जर मिलता है इस वाले फोन के साथ में, which is a good thing. Type A to type C वाला चार्जर मिल जाता है। एक टाइम हुआ करता था जब सस्ते फोनों में माइक्रो यूएसबी मिलता था, लेकिन अभी सारे ही फोन्स में हमें टाइप सी मिल रहा है। देखो ये सबसे पहले फोन की डिजाइन के बारे में बात करते हैं, बिकॉज यहाँ पर बहुत कुछ चेंज कर दिया गया है। सबसे पहले नए कलर्स इंट्रोड्यूस करे गए हैं। I have the starry blue colour, जिसके अलावा यहाँ पर हमें एक इको लेदर बैग के साथ में आने वाला ग्रीन कलर भी मिल जाता है and black colour and purple colour भी है। मजे की बात यह है कि इन सारे कलर्स का जो वेट है वो स्लाइटली डिफरेंट है, एक दूसरे से 2-3 ग्राम ज्यादा या फिर 2-3 ग्राम कम है, जो कि आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो। अप्रोक्सीमेटली 200 ग्राम्स के आसपास का इनका वेट रखा गया है। कंसीडरिंग कि ये एक बहुत ही badi display एंड बैटरी के साथ में आता है, ये one of the biggest display है जो कि मैंने आज तक किसी भी स्मार्टफोन में यूज करी है। 6.88 इंचेस की भाई badi display वाला फोन अपने साथ में लेके आ रहा है। जो थिकनेस है वो 8.2 मिलीमीटर्स की रखी गई है। गुड थिंग इज दैट कि यहाँ पर 3.5 मिलीमीटर हेडफोन जैक भी मिल जाता है। राइट साइड में जो पावर बटन है उसके अंदर इसका फिंगरप्रिंट स्कैनर भी इंटीग्रेट करके रखा हुआ है एंड यहाँ पर मोनो स्पीकर्स नीचे की तरफ आप देख सकते हो along with the type C port. Left side में ऊपर की तरफ यहाँ पर डुअल सिम का स्लॉट देके रखा है and again a good thing is that कि यहाँ पर माइक्रो एसडी कार्ड का डेडिकेटेड स्लॉट देकर रखा हुआ है इस वाले फोन के साथ में। मैं यहाँ पे माइक्रो एसडी कार्ड किसी को भी रेकमेंड नहीं करता हूँ, बिकॉज कई बार ऐसा होता है कि करप्ट हो जाते हैं एंड फोन को अक्सर स्लो बना देते हैं माइक्रो एसडी कार्ड्स। तो इंटरनल स्टोरेज ही आप यूज करो, जिसके लिए भाई वन ट्वेंटी एट जीबी वाला तो बेस वर्जन है ही है, लेकिन अगर आप थोड़े से ज्यादा पैसे इन्वेस्ट कर सकते हो तो आपको इसका two fifty six GB version भी देखने के लिए मिल जाएगा। फिर बात करते हैं डिस्प्ले के बारे में, तो it's a very big 6.88 inches display, लेकिन यहाँ पे जो रिफ्रेश रेट है वो भी इस बार अपग्रेड कर दिया गया है। Price सेम रखा गया है एटलीस्ट Dubai के अंदर। India में जब ये वाला स्मार्टफोन आएगा तो मालूम पड़ जाएगा। Last year Redmi 13C was priced at 8000 rupees, इस बार ये वाला भी सेम Price होगा तो काफी अच्छी बात है, because refresh rate 120 hertz का कर दिया गया है अप फ्रॉम 90 हर्ट्ज। डिस्प्ले बड़ी कर दी गई है इस बार, एंड जो डिस्प्ले है भाई स्टिल सेम जो है ब्राइटनेस के साथ में आती है, which is 600 nits of brightness. Normal brightness है, अगर आप बाहर आउटडोर वगैरह में भी देखते हो तो ऑलमोस्ट आपको क्लियरली नजर आ जाएगी डिस्प्ले आपकी। एचडी रेजोल्यूशन देके रखा हुआ है विच इज अ कॉन, लेकिन एंट्री लेवल स्मार्टफोन है तो कुछ कुछ डिफरेंसेस इन लोगों को क्रिएट करने ही पड़ते हैं। अगर सारी चीजें 8000 वाले स्मार्टफोन में दे देंगे ना तो भाई प्रीमियम स्मार्टफोन्स के लिए ये लोग क्या बचा के रखेंगे। Display is not bad, it's very good, काफी अच्छे व्यूइंग एंगल्स वगैरह आपको निकाल के दे देगी वाली डिस्प्ले। फिर बात करते हैं परफॉर्मेंस के बारे में, जो कि यहाँ पे नई चिपसेट पावर कर रही है, जो कि है भाई मीडियाटेक की Helio Dimensity G81 ultra chipset. अब ये वाली जो चिपसेट है नाम में तो छोटी है compare to the G85 chipset on the Redmi 13C, but भाई ये लोग नाम में पता नहीं क्या उल्टा सीधा कर रहे हैं। स्टिल इसकी जो स्पीड है वो उससे स्लाइटली बेटर है, because ये एक ओवरक्लॉक्ड वर्जन है ऑफ द G85 chipset, जहां पर antutu के स्कोर सबसे पहले मैंने टेस्ट करे, जो कि निकाल के दे रहा है भाई 2,43,000 के स्कोर्स, मतलब 2,43,000 के स्कोर्स। मजे की बात मुझे ये लगी कि ये वाला फोन भाई ब्लूटूथ 5.4 के साथ में आ रहा है, which is the latest version of Bluetooth, जो कि हमें प्रीमियम फ्लैगशिप स्मार्टफोन्स में भी देखने के लिए मिलता है। स्टोरेज की अगर बात करें तो ये वाला भाई स्लो EMCC ग्रेड की स्टोरेज के साथ में आता है, जो कि भाई 15,000 के स्कोर्स निकाल के दे देता है इन द बेंचमार्क एप्लीकेशन. इसको अगर कंपेयर करूं मैं आज की डेट के प्रीमियम स्मार्टफोन्स के साथ में, जो कि आप मिड रेंज बोल सकते हो 30,000 रुपीस के आसपास के आने वाले, तो वो भाई लिटरली 1,30,000 के स्कोर्स निकाल के देते हैं। तो रैम एंड स्टोरेज स्पीड में आप बोल सकते हो कि ये फोन उन वाले स्मार्टफोन से 8-9 गुना कम निकल के आ रहा है इन टर्म्स ऑफ स्पीड, जो कि एक बहुत ही बड़ा नंबर है। वहीं अगर geekbench 6 एप्लीकेशन की बात करें तो जो मल्टी कोर स्कोर निकाल के दिए हैं वो है भाई 1300 के इस वाले फोन ने। अगर अगेन मिड रेंज फोन से कंपेयर करें लगभग जो कि 30,000 रुपीस के Price रेंज के साथ में आते हैं, तो वो वाले स्मार्टफोन भाई अप्रोक्सीमेटली 4000 आज की डेट में स्कोर निकाल के दे रहे हैं। अगेन यहाँ पर आप बोल सकते हो कि 3 टाइम्स स्लो है उन वाले स्मार्टफोन के कंपैरिजन में ये वाला फोन। ग्राफिक में तो बिल्कुल भी परफॉर्म नहीं करा इस वाले फोन ने। एंड अगर बात करते हैं एआई स्कोर की तो वो भी भाई बिलो एवरेज निकल के आ रहे हैं। तो performance is not the strongest point of this smartphone. वहीं अगर स्टेबिलिटी की बात करें तो भाई आ, मैंने cpu throttle टेस्ट करा इस वाले फोन के साथ में, जो कि आप देख सकते हो बहुत ही एक न्यू चिपसेट है, कंसीडरिंग दैट 77% परसेंट तक थ्रॉटल करी है सिर्फ, तो स्टेबिलिटी काफी अच्छी है, मतलब परफॉर्मेंस ड्रॉप्स आपको देखने के लिए नहीं मिलेगी। एंड जब से मैं यूज कर रहा हूँ ना इस वाले फोन को, मुझे एक भी बार लैग वगैरह नॉर्मल यूजेज में देखने के लिए नहीं मिला, भले ही मैंने अपना इंस्टाग्राम स्क्रॉल करा हो या फिर मैंने लाइट गेम्स खेले हो इस वाले फोन के साथ में, या फिर मैंने शॉपिंग करी हो, ब्राउजिंग करी हो, सारी ही चीजें काफी ज्यादा स्मूथली चल रही थी। जो रैम है मेरे वाले वर्जन में, मैंने इसका one twenty eight G B plus four G B version जो कि बेस वर्जन है वो परचेस करा है। तो अगर आप चाह रहे हो कि भाई मुझे बहुत अच्छी परफॉर्मेंस मिल जाए इस वाले फोन के साथ में, वो नहीं मिलने वाला, लेकिन निराश करने वाली परफॉर्मेंस भी नहीं लेके आता है ये वाला फोन। camera की वहीं अगर बात करें तो ऑलमोस्ट सिमिलर रखा गया है जैसे कि लास्ट ईयर मिलता था। 50 मेगापिक्सल का मेन camera मिलता है जो कि भाई एफ वन पॉइंट एट के अपर्चर के साथ में आता है। अब जो एफ वन पॉइंट एट का अपर्चर होता है ना, वो बहुत ही एक अच्छा अपर्चर रहता है। पिक्चर्स वगैरह इसके साथ में ब्राइट निकल के आती है, जो कि हम आगे देखते ही हैं। दो मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर मिलता है, इसका भाई कोई भी काम नहीं है, लिटरली ये लोग camera के नंबर्स बढ़ाने के लिए लगा के रखते हैं। एंड ऑक्सिलरी सेंसर मिल जाता है, अगेन इसका भी कोई भी काम नहीं है। एक फ्लैश लाइट लगी हुई है। एंड जो फ्रंट सेंसर है वो भाई अपग्रेड कर दिया गया है, इस बार 13 मेगापिक्सल का है, up from the 8 megapixel on the Redmi 13C। Again जो अपर्चर है यहाँ पे वो अच्छा है, एफ टू पॉइंट जीरो का अपर्चर देके रखा हुआ है। फोन भाई फ्रंट एंड रियर दोनों से ही ten eighty P at thirty F P S तक की रिकॉर्डिंग कर सकता है इन वीडियोस। कैसी पिक्चर्स निकल के आ रही है वो आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो इसके साथ में। गुड थिंग इज दैट कि यहाँ पर भाई इस प्राइस पॉइंट पे आपको पोर्ट्रेट फोटोग्राफी वाला ऑप्शन भी मिलता है इस वाले फोन के साथ में, which is a really good thing मैं यहाँ पे बोलूंगा। मतलब बहुत सारे smartphone entry level price point पे ये चीजें मिस कर जाते हैं, लेकिन इस वाले फोन ने यहाँ पर निराश नहीं करा है। और जो पोर्ट्रेट्स निकल के आते हैं इनफैक्ट वो भी एज डिटेक्शन वगैरह काफी अच्छे से निकल के आता है, ब्लर काफी अच्छे से निकल के आ रहा है, जैसे कि आप देख सकते हो अपनी स्क्रीन के ऊपर। कई बार ओवर एक्सपोज कर जाता है जब हम नेचुरल फोटोग्राफी करते हैं तो, लेकिन overall photos considering the price range मुझे काफी अच्छी लगी इस वाले फोन के साथ में। वहीं अगर वीडियो की बात करते हैं तो आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो जो वीडियो निकल के आ रही है भाई, even with the rear facing camera and front facing camera, दोनों ही वीडियोस आपको शेकी नजर आएंगी बिकॉज यहाँ पर कोई भी स्टेबलाइजेशन वाला मोड नहीं दे के रखा हुआ है। बट इस वाले प्राइस पॉइंट में आपको कोई भी ऐसा फोन नहीं मिलता जो कि शेक फ्री वीडियोस आपको निकाल के दे दे। तो यहाँ पर भी मैं with the front facing camera and the rear facing camera जो डिटेल्स निकल के आ रही है वो अच्छी निकल के आ रही है, जो स्टेबलाइजेशन है वो अच्छा नहीं निकल के आ रहा है, ये आपको क्लियरली बता देना चाहूंगा। बैटरी की वहीं अगर बात करें तो बैटरी भी यहाँ पर इंप्रूव कर दी गई है, जो कि भाई 5000 एम ए एच से 5160 एम ए एच की बैटरी कर दी गई है। अगर चार्जिंग टाइम की बात करूं तो लगभग डेढ़ घंटे में ये वाला फोन इंक्लूडेड चार्जर के साथ में फुली चार्ज हो जाता है और भाई लगभग डेढ़ दिन ये वाला फोन चल जाता है बिकॉज जो प्रोसेसर है वो काफी एफिशिएंट डाल के रखा हुआ है। बहुत ही एक एंट्री लेवल वाला प्रोसेसर है तो पावर उतनी ही कम कंज्यूम कर रहा है ये वाला प्रोसेसर, तो डेढ़ दिन के आसपास की बैटरी बैकअप मिल रही है, which is a really good thing. और अगर स्टैंड बाय वगैरह में रखते हो ना इस वाले फोन को तो, तो भाई पाँच छह दिन तक का जूस आराम से निकाल सकते हो आप इस वाले फोन के साथ में।
बात करते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम की, मतलब यूजर इंटरफेस की, तो भाई ये वाला फोन xiaomi के लेटेस्ट हाइपर ओएस के साथ में आता है। इनफैक्ट जैसे ही मैंने फोन को परचेस करा, आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो एक अपडेट यहाँ पर पेंडिंग आके रखी हुई है। आई एम नॉट श्योर कि इस फोन को एंड्रॉइड 15 या एंड्रॉइड 16 मिलेगा या फिर नहीं, बट सिक्योरिटी अपडेट्स वगैरह 2-3 साल तक आप एक्सपेक्ट कर सकते हो इस वाले फोन के साथ में। एंड जो यूजर इंटरफेस है वो काफी अच्छा देके रखा हुआ है, कस्टमाइजेशन ऑप्शंस बहुत सारे देके रखे हुए हैं। मुझे ओवरऑल मतलब हाइपर ओएस जो है ना xiaomi का, वो बहुत अच्छा लगता है। शुरू से ही MIUI मेरी वन ऑफ द फेवरेट रही है एंड बहुत लोग आजकल क्रिटिसाइज कर रहे हैं MIUI को, I don't know why for what reason, but मुझे MIUI आज की डेट तक भी काफी अच्छी लगती है। बहुत ही एक यूजर फ्रेंडली ऑपरेटिंग सिस्टम डाल के रखा हुआ है। फिर बात करते हैं स्पीकर्स के बारे में, तो यहाँ पर भाई हमें मोनो स्पीकर्स मिलते हैं इस वाले फोन के साथ में। सिंगल ग्रिल है नीचे की तरफ, कितना ज्यादा लाउड है, कैसा साउंड निकल के आ रहा है वो आप आगे देख सकते हो। ये थे दोस्तों स्पीकर्स, मुझे ऐसा लगा अगेन स्पीकर काफी ज्यादा लाउड है। तो ओवरऑल सारी ही चीजों को मिला के मैं कुल मिला के रेट करूं अगर Redmi 13C को, तो मैं बोलना चाहूंगा कि भाई if you are on a tight budget, अगर अराउंड साढ़े सात आठ हजार रुपीस के आसपास का ही आपका बजट है, या फिर दुबई में रहते हो तो अराउंड साढ़े तीन सौ दिरहम तक का ही आपका बजट है, तो भाई आप ये वाला फोन कंसीडर कर सकते हो। अगर आप थोड़ा सा बढ़ा सकते हो तो आई थिंक आपके पास बेटर ऑप्शंस हैं, जैसे कि India में अगर आपको xiaomi redmi के ही इंटरफेस में रहना है तो पोको का M six five G smartphone आपको मिल जाएगा। दुबई की मार्केट में इवन साढ़े चार सौ दिरहम के आसपास का Redmi 13 स्मार्टफोन भी आता है, वो भी आप कंसीडर कर सकते हो। It is better compare to Redmi 14C smartphone. तो भाई जैसे जैसे आप पैसे डालते जाओगे आपको चीज बेटर मिलती जाएगी, but for this price segment अगर टाइट ऑन अ बजट हो तो ये Redmi 14C एक अच्छा बाइंग ऑप्शन बन सकता है। I am personally loving this starry blue colour. मुझे ये इको लेदर वाले का जो फिनिश है वो काफी अच्छा लगा, लेकिन पर्सनली ये जो कलर है ये मुझे इतना ज्यादा लुभाया नहीं दोस्तों। और इसी के साथ दोस्तों ये था Redmi 14C smartphone. Last year का 13C बहुत पॉपुलर था, आपने वीडियो में बहुत प्यार दिखाया। आई होप इस वाली वीडियो में भी आप इसी तरह का प्यार दिखाओगे by subscribing the channel, because ऐसी ही वीडियोस, एक्सक्लूसिव वीडियोस हम अपने चैनल के ऊपर लाते रहते हैं। इसके लिए चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना दोस्तों। वीडियो को लाइक भी कर सकते हो, शेयर कर सकते हो अपने दोस्तों के साथ में, कॉमेंट कर सकते हो कुछ भी क्वेश्चन हो आपका तो इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हो for this kind of short content. और फिर मैं आपसे मिलता हूँ अपनी अगली वीडियो में।